आज हम बनाएंगे एकदम सिंपल तरीके से बहुत टेस्टी aloo matar tamatar ki sabji. हम ये सब्जी घर पर आसानी से मिलने वाली INGREDIENTS से बनाएंगे ताकि हर कोई इस सब्जी को आसानी से बना सके। उम्मीद करती हूँ आपको ये सब्जी ज़रूर पसंद आएगी। Hello Dosto, स्वागत है आपका Indian food tutorial में। तो दोस्तों, अगर आपको ये recipe पसंद आती है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, Channel को Subscribe kijiyega bell icon के साथ, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। तो चलिए recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। Aloo matar tamatar ki sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर छः medium साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। सबसे पहले हम आलू को काट कर तैयार करेंगे। तो हमने आलू को काट कर तैयार कर लिया है। साथ ही एक कटोरी ताज़ी हरी मटर ली है। दो medium साइज की प्याज को रफली चॉप कर लिया है। दो inch अदरक को टुकड़ों में काट लिया है। पाँच लहसुन की कलियां ली हैं और दो हरी मिर्च ली है। अब हमें करना क्या है कि इन सभी चीज़ों को चॉपर में डालकर हल्का सा दरदरा चॉप कर लेना है। अगर आपके पास इस तरह का चॉपर नहीं है तो आप इन सभी चीज़ों को मिक्सी के जार में डालकर हल्का सा दरदरा पीस लीजिए, या फिर आप इनको एकदम बारीक चॉप कर लीजिए। तो ये देखिए, इस तरह से बारीक चॉप कर लेना है। अभी मैं इसे एक bowl में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अब मैंने यहाँ पर तीन टमाटर लिए हैं। टमाटर को पहले हम इस तरह से रफली चॉप करेंगे और इसके बाद टमाटर को चॉपर में डालकर चॉप करेंगे। टमाटर को इस तरह से चॉप करके डालने से ग्रेवी का जो टेक्सचर है बहुत बढ़िया आता है। आप चाहें तो टमाटर को कद्दूकस से भी ग्रेट कर सकते हैं। हमने टमाटर को भी चॉप कर लिया है। तो हमारी सारी तैयारी हो गई है। अब हम चलते हैं सब्जी बनाने की प्रोसेस में। सब्जी बनाने के लिए गरम कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गरम हो जाता है तो हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे, एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डाल देंगे। दस सेकेंड के लिए फ्राई करेंगे। अब हम इसमें ये चॉप की हुई प्याज डाल देंगे, जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक को पहले से चॉप करके रखा है। प्याज को लो टू medium फ्लेम पर हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा कलर चेंज होने तक ही फ्राई करना है। ये देखिए, प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है। और जब प्याज का इस तरह से हल्का सा कलर चेंज हो जाए तब हम इसमें ये चॉप किए हुए टमाटर डाल देंगे। medium फ्लेम पर दो मिनट टमाटर को भूनेंगे। हमने टमाटर को दो मिनट भून लिया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए। एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी को इस तरह से क्रश करके डालेंगे। मसालों को लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए भूनेंगे। हमने इसमें कोई भी खड़े मसालों का इस्तेमाल नहीं किया है और आप यकीन मानिए ये सब्जी बिना खड़े मसालों की भी बहुत टेस्टी बनती है। मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें ये मटर डाल देंगे। medium फ्लेम पर मटर को एक मिनट के लिए भून लीजिए। मटर को एक मिनट भूनने के बाद हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए। यहाँ पर हम पूरी सब्जी के हिसाब से नमक डाल देंगे। मैंने इसमें डेढ़ छोटा चम्मच नमक डाला है। नमक डालने से क्या होगा कि मटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगी। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे कवर करके तकरीबन तीन से चार मिनट पकाएंगे ताकि मटर सॉफ्ट हो जाए और बीच में मटर को एक बार चला दीजिएगा। चार मिनट बाद मटर को चेक करेंगे तो मटर हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। हमने मटर को पहले हल्का सा पका लिया है क्योंकि हमें सब्जी उबले हुए आलू से बना रहे हैं, तो उबले हुए आलू तो जल्दी पक जाएंगे और हमारी मटर कच्ची रह जाएगी। इसलिए मटर को पहले आप इस तरह से पका लीजिए और इसके बाद इसमें आलू मिलाइएगा। अभी हम मटर को मसालों के साथ तब तक पकाएंगे जब तक कि ये मसाला तेल ना छोड़ दे। तो आप देख सकते हैं कि मसालों ने तेल छोड़ दिया है और मटर भी सॉफ्ट हो गई है। मैं आपको मैश करके दिखाती हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि मैं मटर को मैश कर रही हूँ तो ये बहुत अच्छे से मैश हो रही है, यानी कि हमारी मटर अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। एक बार हम इसे और मिला देंगे। तो आप देख सकते हैं कि मसालों ने भी तेल छोड़ दिया है। अब हम इस स्टेज पर ये आलू डाल देंगे। नमक हमने पहले ही डाल दिया है तो इसमें और नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। आलू को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अगर आप इस सब्जी को सूखी बनाना चाहते हैं तो बस सब्जी को दो मिनट पका लीजिए, आपकी सूखी सब्जी तैयार है। मैं ये सब्जी ग्रेवी वाली बना रही हूँ तो इसमें पानी ऐड करूँगी। एक बड़े कप से डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ। आपको सब्जी में जितनी पतली गाढ़ी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से इसमें पानी डाल दीजिए। एक बार इसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम सब्जी को कवर करके medium फ्लेम पर तकरीबन तीन से चार मिनट पकाएंगे। तो हमने सब्जी को चार मिनट पका लिया है क्योंकि हमने मटर को पहले ही पका लिया है और आलू भी उबले हैं तो हमें सब्जी को ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम सब्जी को बिना कवर किए हुए medium फ्लेम पर दो मिनट पकाएंगे।
तो हमने सब्जी को दो मिनट पका लिया है। आप इसकी ग्रेवी देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट है, ना ही ज़्यादा गाढ़ी है और ना ही ज़्यादा पतली। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। इसे हम अच्छे से मिला देंगे। तो आप सब्जी का कलर और टेक्सचर देख सकते हैं, कितनी बढ़िया लग रही है देखने में। तो बस ये हमारी आलू मटर टमाटर की सब्जी बनकर रेडी है। एक मिनट के लिए सब्जी को कवर करके छोड़ देंगे ताकि ग्रेवी में ऊपर से बढ़िया सा कलर आ जाए। एक मिनट बाद देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि ग्रेवी में कितना बढ़िया कलर आया है। तो बस ये हमारी आलू मटर टमाटर की सब्जी सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे puri, paratha, naan, roti, chawal किसी के भी साथ खाइए, ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो आप इस तरह से आलू मटर टमाटर की सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताना मत भूलिएगा कि आपको ये सब्जी कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.